Himachal Pradesh state counselling 2021 merit list release हो चुकी है और इस बार हिमाचल प्रदेश में 600 के ऊपर सिर्फ 43 स्टूडेंट्स हैं। क्या है कंप्लीट merit list और क्या है सीट मैट्रिक्स, जो न्यू चेंजेस आए हैं ऑल इंडिया कोटा की Counselling में, उसके थ्रू क्या कट ऑफ में असर पड़ने वाला है, हिमाचल प्रदेश में कितना असर पड़ेगा, नई merit list रिलीज हुई है, इसका क्या असर पड़ेगा, किस रैंक तक किस मार्क्स तक कॉलेज मिलने की उम्मीद है। All India quota second round में 2020 में रिवर्ट बैक होकर आई थी हिमाचल प्रदेश के स्टेट कोटा की Counselling में, इस बार रिटर्न नहीं होगी, उसका क्या असर पड़ेगा, कट ऑफ कितना रहेगा, कंप्लीट लिस्ट क्या है, सीट मैट्रिक्स क्या है। आप Medica Wing के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर आप पहली बार इसको विजिट कर रहे हैं तो, प्लस दोस्तों के साथ शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा अगर आप कंटेंट पसंद करते हैं तो। Hello and a grand welcome to all of you again on your favorite NEET informative channel Medica Wing. This is Amit and you are watching Medica Wing's YouTube channel. Guys, Himachal Pradesh की जो merit list है 2021 की स्टेट Counselling की रिलीज करने के बाद जो merit list आई है डिफरेंट कैटेगरीज की, management quota plus state quota और स्टेट की जो कंबाइंड merit list है उसमें क्या है आपकी पोजीशन अगर आप हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं और आपने अप्लाई किया है, अगर आप हिमाचल हैं, आपने हिमाचल में मैनेजमेंट कोटा के लिए अप्लाई किया था, वहाँ का जो एक प्राइवेट कॉलेज है उसके लिए आपकी पोजीशन क्या है, प्लस कितने चांसेस हैं आपको आपकी कैटेगरी के हिसाब से कॉलेजेस मिलने की, कौन सा कॉलेज मिलेगा, इसके बारे में भी कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में। गाइज अभी आप जो देख रहे हैं ये हिमाचल प्रदेश की जो Counselling website है न्यू, जो कि ऑथराइज्ड वेबसाइट है Counselling के लिए, वो आप देख रहे हैं। और अगर हम merit list की बात करें then guys जो merit list रिलीज हुई है हिमाचल प्रदेश की ओर, अभी आप बैकग्राउंड में देख रहे हैं, ये है complete merit list, right. PDF के फॉर्मेट में अवेलेबल है हिमाचल प्रदेश की जो Counselling अथॉरिटी है उसकी वेबसाइट पर, न्यू में लेटेस्ट नोटिफिकेशन में ये पीडीएफ के फॉर्मेट में अवेलेबल है। लेकिन आपकी बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए इसको कन्वर्ट किया गया है एक्सेल में, और एक्सेल को हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि किस रैंक तक और किस मार्क्स तक हमें अलॉटमेंट मिल सकता है, राइट। ये कंप्लीट merit list है। अभी 2020 के अगर टू के जो अलॉटमेंट थे उसकी अगर हम बात करें then guys here is the complete list जो 2020 के लास्ट कट ऑफ था डिफरेंट कैटेगरीज का। जम्मू एंड कश्मीर माइग्रेंट्स के लिए 598 था, जनरल के लिए 505 था, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 504 था, right. Widows wards of ex serviceman priority 6 में ये 501 था, सिंगल गर्ल चाइल्ड के केस 496 था, राइट। ये डिफरेंट कैटेगरीज की लास्ट अलॉटमेंट है जिसको कि प्रीवियस वीडियो में भी हम लोगों ने अपलोड, अपलोड किया था 2020 के कट ऑफ के बारे में हिमाचल प्रदेश के, राइट। लेकिन अगर हम सीट की बात करें कि टोटल कितनी सीट रिवर्ट आई थी, then guys here is the complete list of the seats that was reverted back to state quota after second round of all India quota counselling 2020।
2020 में ऑल इंडिया कोटा Counselling के सेकेंड राउंड के बाद जो सीट रिवर्ट की गई थी हिमाचल प्रदेश में, ये कंप्लीट वो कॉलेजेस के नेम और टोटल ये सीट रिवर्ट होकर आई थी 39, 39 सीट्स 2020 में रिवर्ट हो गई थी। इस बार नहीं होगी। लेकिन क्या इसका असर कट ऑफ पर पड़ेगा? बिल्कुल थोड़ा सा पड़ेगा, लेकिन उतना नहीं। क्यों? क्योंकि जो मेरिट लिस्ट है, मेरिट लिस्ट में नंबर कैंडिडेट्स कम हुए हैं 2020 से अगर आप कंपेयर करते हैं तो, राइट। अब हम अलॉटमेंट के थोड़ा सा यहाँ पर देख लें। अलॉटमेंट अगर हम जनरल कैटेगरी का देखें 2020 में बयासी हज़ार एक सौ इकतालीस लास्ट रैंक था जनरल का, मार्क्स थे 505, कॉलेज मिला था Pandit Jawaharlal Nehru government medical college Chamba. Chamba में लास्ट एडमिशन जनरल कैटेगरी का 505 मार्क्स पर रैंक था बयासी हज़ार एक सौ इकतालीस। अगर हम पिछले मार्क्स और जो रैंक है, पिछले रैंक को अगर हम इस बार की जो मेरिट लिस्ट है उससे अगर हम कंपेयर करेंगे, देन गाइज मेरिट लिस्ट में जो रैंक इसके बराबर पिछले 2020 के अलॉटमेंट के बराबर अगर हम बात करें, देन जो मार्क्स आता है वो आता है 503, यानी 505 अगर लास्ट ईयर का अलॉटमेंट था तो इस बार हो सकता है, राइट। लेकिन अब ये बात आती है कि 39 सीट रिवर्ट होकर आई थी, इस बार नहीं आने वाली है, नो डाउट नहीं आने वाली है। लेकिन के हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो जो ऑल इंडिया कोटा के कैंडिडेट्स हैं, आई मीन जिनके मार्क्स 630 प्लस उसके ऊपर हैं, उसमें से कैंडिडेट्स वो मूव करेंगे बाहर के स्टेट में। 2021 में जो Counselling का प्रोसेस होगा, डीजीएचएस ने नहीं किया है, कब राउंड होगा, स्टेट के सेकेंड राउंड के बाद होगा या फिर स्टेट के सेकेंड राउंड के पहले होगा, ये सब कुछ डिसाइड करेगा कि कितने स्टूडेंट सेकेंड राउंड के अलॉटमेंट के बाद सीट छोड़ पाएंगे या नहीं छोड़ पाएंगे। ये सब कुछ डिपेंड करेगा जो डीजीएचएस की Counselling अथॉरिटी है वो जब रिलीज करेगी सीट मैट्रिक्स के साथ में, जब Counselling शेड्यूल, शेड्यूल के ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि इस बार उतनी सीट रिवर्ट होकर जो आती थी स्टेट में वो खाली होती थी, यानी एडमिशन नहीं लेते थे कैंडिडेट, अलॉटमेंट होता था एडमिशन नहीं लेते थे, इस वजह से रिवर्ट बैक आती थी। और वो जो कैंडिडेट्स होते थे वो डिफरेंट स्टेट के होते थे, वो अपने अपने स्टेट में वापस चले जाते थे, कोई पार्टिसिपेट करता था और किसी को फर्स्ट राउंड में ही अच्छा कॉलेज मिल जाता था तो उसको ज्वाइन कर लेते थे। लेकिन 2021 में सेम रिपीट होगा 2020 की तरह, ये जरूरी नहीं है। डिपेंड करेगा कि जो सेकेंड राउंड की Counselling है वो डीजीएचएस कब करेगी, स्टेट के पहले होगी तो फिर स्टूडेंट्स को मुश्किल होने वाली है। सेकेंड राउंड के बाद जो सीट अलॉटमेंट होगा को उसको वो छोड़ नहीं पाएंगे। लेकिन स्टेट के सेकेंड राउंड के पहले अगर ऑल इंडिया कोटा का सेकेंड राउंड होता है तो फिर कुछ सीट्स खाली होने की उम्मीद है, लेकिन उसमें भी डिपेंड करेगा जो डीजीएचएस का न्यू रूल आएगा, क्या पेनल्टी है, कौन अप्लाई कर सकता है मॉपअप में, क्या जो स्टेट में जिनको अलॉटमेंट हो चुका है क्या वो मॉपअप में अप्लाई कर पाएंगे। अगर ये रूल कंपल्शन लगा देती है डीजीएचएस, देन नो डाउट की कैंडिडेट्स को बहुत ही मुश्किल हो जाएगी, उनको एक डिसीजन अपने स्टेट या फिर ऑल इंडिया कोटा के थ्रू जो अलॉटमेंट होता है उसके थ्रू एक डिसीजन लेना पड़ेगा।
कट ऑफ की अगर हम बात करें 2021 में बिल्कुल सेम 2020 के हिसाब से रहने वाला है। हाँ, एक दो नंबर का जनरल में डिफरेंस आ सकता है जिससे कि असर पड़ेगा कट ऑफ में। अगर आप ये सोच रहे हैं कि कट ऑफ ऊपर जाएगा न्यू रूल की वजह से होने से, गाइस हिमाचल प्रदेश में फिर नहीं होने वाला है, कट ऑफ ऊपर नहीं जाएगा। जो पिछली बार का कट ऑफ था बिल्कुल सेम। नीचे आने की अगर हम जनरल कैटेगरी की बात करें तो नो डाउट एक दो नंबर से नीचे आ सकता है, लेकिन पिछले जो 2020 का कट ऑफ है उसके हिसाब से अगर आपके मार्क्स हैं देन आप काफ़ी सेफ हैं एक MBBS government medical college Himachal में पाने के लिए। ये कंप्लीट थी और सीट कितनी रिवर्ट हुई थी उसके बारे में भी हमने आपको बताया। जो एक्सेल का फॉर्मेट है ये अभी आप देख रहे हैं, इसका पीडीएफ अवेलेबल है। जब आप काउंट करेंगे इसको डिफरेंट कैटेगरीज से तब आप देखेंगे कि जो अलॉटमेंट 2020 में हुआ था बिल्कुल सेम अलॉटमेंट इस बार भी होने वाला है। डाउन जरूर रहेगा, भले ही दो नंबर का डिफरेंस आए, लेकिन डाउन होगा कट ऑफ, क्योंकि ऑल इंडिया कोटा में सीट बढ़ी है, जिसकी वजह से काफ़ी सारे कैंडिडेट्स जो हैं वो ऑल इंडिया भी 630 प्लस के स्टूडेंट्स वहां पर एडमिशन लेंगे, जिसका फ़ायदा नीचे के जो स्टूडेंट्स हैं 500 के आसपास जिनके मार्क्स हैं नो डाउट कि उनको बेनिफिट होने वाला है। लेकिन 500 प्लस अगर आपका है देन आप सेफ हैं, अगर कम है तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है हिमाचल प्रदेश में एडमिशन पाने के लिए। कंप्लीट डिटेल थी स्टेट मेरिट लिस्ट प्लस जो कट ऑफ है उसके बारे में। सीट मैट्रिक्स की अगर हम फाइनली बात कर लें कि टोटल कितनी सीट अवेलेबल है, देन गाइस हिमाचल प्रदेश की जो Counselling अथॉरिटी है उन उसने पहले ही सीट मैट्रिक्स को डिक्लेयर कर दिया था जब जो Counselling ब्रोशर उसको रिलीज़ किया गया था। अभी आप जो देख रहे हैं ये सीट मैट्रिक्स है डिफरेंट कॉलेजेस की, category wise different seats available हैं डिफरेंट कॉलेज की। ये अभी आप अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए इस पीडीएफ से देख सकते हैं। अनरिजर्व कैटेगरी की अगर हम बात करें देन टोटल जो सीट अवेलेबल है 56, 49, 51, 32, 51 एंड 51। कॉलेजेस की अगर हम बात करें शिमला, टांडा, नाहन, मंडी, चंबा और हमीरपुर में डिफरेंट कैटेगरीज की। यह कंप्लीट लिस्ट है, वीडियोस के थ्रू आप इसको एक्सेस कर सकते हैं, देख सकते हैं कि क्या सीट मैट्रिक्स डिफरेंट कैटेगरीज की 2021 में हिमाचल प्रदेश के कॉलेजेस में है। ये हिमाचल प्रदेश की 2021 में महाराष्ट्र का क्या कट ऑफ रहेगा नई सीट मैट्रिक्स आने के बाद। तीन नए कॉलेजेस ऐड हुए हैं, उसमें से किसको अप्रूवल मिला है किसको नहीं मिला है वो भी बताएंगे। और उसके बाद हम लोग अपलोड करेंगे वीडियो उत्तर प्रदेश के बारे में और उत्तराखंड के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस आप लोगों के सीरियल से मेरिट लिस्ट का कंपैरिजन प्लस जो अलॉटमेंट के चांसेस हैं न्यू रूल्स के आने के बाद, ऑल इंडिया कोटा में न्यू रूल के आने के बाद कट ऑफ पर क्या असर पड़ेगा उसके बारे में भी कंप्लीट वीडियो बहुत ही जल्दी Medica Wing की ओर से अपलोड किया जाएगा। आप Medica Wing के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ शेयर कीजिए अगर कंटेंट आपको पसंद आता है तो। Thank you for watching Medica Wing, thanks a lot.